वेस्ट ऑफ ब्रेथ उनसे ऐसी चीज़ एक्सपेक्ट करना और उनसे बात करना इस चीज़ पे ऊपर।
पूरी दुनिया इस वक्त ख़ास तौर पे वेस्ट इंडियन मईशत का Gulam हो चुका है।
जय हिंद दोस्तों, Modi Days में आपका स्वागत है। आपको पता होगा कि कल पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान ने UN में स्पीच दिया है और उसी पर pak media आज बात कर रहा है। HILALY imran khan के स्पीच से बहुत ही ज़्यादा खुश नहीं है, क्योंकि HILALY कह रहा है कि इमरान खान ने कश्मीर पर तो बहुत कम बात किया और भारत के बारे में भी कश्मीर पर उसने ज़्यादा कुछ नहीं कहा। HILALY कह रहा है कि इमरान खान ने ये जो स्पीच दिया है, ये स्पीच अगर वो नहीं देता तो ही बेहतर था, क्योंकि इमरान खान का स्पीच इतना घटिया था जिसे देख के HILALY दुखी हो गया बहुत। तो दोस्तों, इस वीडियो में HILALY बहुत ही ज़्यादा रो रहा है। HILALY कह रहा है कि इमरान खान ने पाकिस्तान को धोखा दे दिया। इमरान खान को पूरी स्पीच कश्मीर पर करनी चाहिए थी क्योंकि समय बहुत ही ज़्यादा कम था। तो दोस्तों, ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार है, तो इसे आप पूरा ज़रूर देखिएगा। तो चलिए और इंतज़ार ना करके ये वीडियो देखते हैं।
अफसोस से कहना पड़ता है कि ये जो खिताब था इसका कोई इम्पैक्ट नहीं रहा। बेहतर ये था कि एक, एक सब्जेक्ट वो लेते और वो सब्जेक्ट था कश्मीर। अगर कश्मीर वो कहते मेरे पास बहुत चीज़ें हैं बात करने के लिए, मगर मेरे पास पंद्रह मिनट है, सत्रह मिनट है, मैं सिर्फ एक बात पे बात करूंगा जो पाकिस्तानियों के लिए, जो खित्ते के लिए और दुनिया के लिए वेरी इंपॉर्टेंट है, और वो है मसला है कश्मीर। और फिर कश्मीर का वो उनका तकरीर जो हो उस तरीके से स्ट्रक्चर करते पंद्रह मिनट कश्मीर। क्या पंद्रह मिनट बहुत है कश्मीर के लिए? क्या हुआ अभी? अभी आप तीन चार मिनट में आके वो चीज़ें कहने की कोशिश की, वो इम्पैक्ट नहीं रहता है। Debt relief, illicit finance, stolen wealth, ये आप किसको एड्रेस कर रहे हैं? वही चोर मुल्क जिन्होंने सेफ हेवन सेटअप किया है और अब सेफ हेवन्स बंद करके अपने दारुल खिलाफा खुद उधर चोरी कर रहे हैं, उधर स्टोलन वेल्थ जाता है। लंदन एक ह्यूज मनी लॉन्डर सेंटर बन गया है, उनको परवाह नहीं है, पैसे आ रहे हैं वो खर्चेंगे, और क्या आप समझते हैं वो पैसे आपको वापस देंगे? हाँ, भूल जाएं भाई। जो लोग तीन सौ साल कॉलोनियलिज्म किया और मुल्कों को लूटा और उनका हर चीज़ कहा किया, वो अब अपने कानून नहीं इम्प्लीमेंट करते हैं, और वो आप समझते हैं कि वो आपका पैसे वापस करेंगे? वेस्ट ऑफ ब्रेथ उनसे ऐसी चीज़ एक्सपेक्ट करना और उनसे बात करना इस चीज़ पे ऊपर। एब्सोल्युटली।
अच्छा जी, आपने कश्मीर के बारे में आपने बड़ी अच्छी बात की।
हम्म।
कश्मीर के बारे में आप अगर ये कहते ना कि हम एविडेंस एक्यूमुलेट कर रहे हैं, आर्टिकल थर्टी, आप पॉपुलेशन को चेंज करना चाहते हैं कश्मीर का, ये एक क्राइम है, इट्स एन इंटरनेशनल क्राइम। आप हम, अ, मैं, हम एविडेंस एक्यूमुलेट करके हम International Criminal Court of Justice जाएंगे।
तरह तो उन्होंने हमें कश्मीर पे भी पता है कौन सी हमारी सुन ली गई है, लेकिन हम हर दफ़ा मसले तो उठाते ही हैं।
करते उनके पास कहने को कश्मीर में मजीद कुछ है भी नहीं था, पिछली दफ़ा जो था वही बातें अब हैं।
हम्म। और ये हम्म। हम्म।
बाकी जो बात ये है जिसका HILALY साहब ने भी जिक्र किया कि उन्होंने जो आबादी की बात की और न्यूक्लियर वॉर की बात की, तो ये कौन सी चीज़ें हैं जो दुनिया को नहीं पता। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि आप ये देखें, अब ये इकोनॉमी की जंग है, मुआशी जो तौर पे देखा जाता है कि फ़ायदा किसका नुकसान किसका। पूरी दुनिया इस वक्त ख़ास तौर पे वेस्ट इंडियन मईशत का ग़ुलाम हो चुका है। उनके पास देखें आप, उनके पास एक बहुत बड़ी मार्केट है उनकी बड़ी।
हम्म। हम्म।
अब वो देखते हैं, दुनिया ये देखती है, वेस्ट ये देखता है कि हमें ज़्यादा फ़ायदा किससे, हमारा फ़ायदा इंडिया के साथ है या पाकिस्तान के साथ।
इंटरेस्ट किसमें है, बिल्कुल ठीक। हम्म।
उनको हमसे कोई मोहब्बत तो है नहीं, मोहब्बत तो आपको इस्लामी मुल्कों ने नहीं आपके साथ दिखाई, जिनको आप मुस्लिम उम्मा और अपने भाई कहते हैं।
हम्म। हम्म। और, और दुनिया
कश्मीर पे जो हो रहा है और जो कश्मीर का नतीजा जो होगा वो खुद कह रहे हैं इन सो मेनी वर्ड्स कि हम हर हद तक जाएंगे कश्मीर को डिफेंड करने और लोगों को मदद करने।
हम्म।
हर हद तक मतलब क्या है? माने कि हर चीज़ हम इस्तेमाल करेंगे जो आर्सनल में है और जो हम कर सकते हैं। That is a very big commitment.
हम्म।
तो दुनिया को समझाएं कि क्या हो रहा है और ये क्यों
लेकिन HILALY साहब यहाँ पे मैं एक चीज, एक चीज जरूर मेंशन करना चाहूंगी। शीरी मज़ारी
सर
आप कर रहे हैं।
साहिबा ने आ, एक मिनट मुझे मौका दीजिएगा, जो HILALY साहब बात करें वो भी बात बिल्कुल ठीक है, लेकिन बात यह है कि सिर्फ एक तकरीर से तो जैसे आपने भी कहा कि वो चीज़ नहीं बदलना।
सर कहना एक जी जी हाँ जी
और शीरी मज़ारी साहिबा कुछ दिन पहले इस बात का बाकायदा इजहार भी कर चुकी हैं, मेंशन कर चुकी हैं कि सिर्फ उनके खिताब से चीज़ें नहीं बदल जाएंगी, ये एक लॉन्ग प्रोसेस है जिसको आगे वज़ारत ख़ारजा को कंटिन्यू करना था।
करना है ना हुकूमत।
आप नहीं
अब अगर प्राइम मिनिस्टर ने जो तकरीर की है वो उनकी प्रायोरिटीज शो करता है।
हाँ
अगर उनकी प्रायोरिटीज में दो मिनट या तीन मिनट में कश्मीर ख़त्म हो जाता है तो इसमें मैं या आप क्या कर सकते हैं?
बिल्कुल ठीक है। नहीं सर, इतना तो नहीं, ज़्यादा टाइम लिया है।
नहीं मेरी गुजार मैं चलिए दस मिनट में आप कर दें।
कह रहा हूं, मैं सिर्फ ये कह रहा हूं कि बिल्कुल इस वक्त दुनिया को बताओ कि हम बैठ के ये देखेंगे नहीं कि एक इंटरनेशनल क्राइम कमिट हो रहा है, पॉपुलेशन चेंज हो रहा है, लोगों को निकाला जा रहा है, दूसरे लोगों को डाल रहा है, जबरदस्ती उनको डालना है।
हम्म। ठीक।
वी कैन नॉट एक्सेप्ट दिस.
हम्म।
और हम डिफेंड करेंगे हमारे कश्मीरी ब्रदर्स को, हम उनको मदद करेंगे।
हम्म।
और देखिए ऐसे तरीके से आप बताएं कि लोगों को पता चले कि ये एक एस्केलेशन हो रहा है इस जंग का, और होगा और होना है, नहीं तो कुछ नहीं होगा।
हम्म। हम्म। ठीक।
ठीक है,
ये तो आपने बस वही कह दिया जो लास्ट ईयर और दिस ईयर।
उसके लिए फिर बस यही यही।
ठीक है।
तो चलिए दोस्तों वीडियो पर बात करते हैं। तो सबसे पहले मैं बताना चाहता हूँ कि आज मोदी जी का स्पीच है UN में, तो उसे देखना आप नहीं भूलिएगा। और उस पर pakistani media क्या रिएक्शन देता है वो भी मैं आपको इस चैनल पे दिखाऊंगा। तो अब चलिए जो HILALY कह रहा है उस पर आते हैं। तो HILALY जो कह रहा है कि इस स्पीच के बाद कश्मीर पर कोई इम्पैक्ट नहीं होगा, तो ये सच बात है, क्योंकि इमरान खान कुछ भी कह ले, कश्मीर तो भारत का इंटरनल मैटर है, तो इमरान खान के कुछ कहने से भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता। आपको याद होगा कि पिछले साल इमरान ने कश्मीर पर बहुत चिल्लाया था और उसके बाद कश्मीर पर क्या हुआ था वो तो आप सबको याद है। भारत ने आर्टिकल 370 ख़त्म करके कश्मीर को भारत के अंदर समा लिया था। तो इमरान खान कुछ भी कहे कश्मीर पर, इसका कोई असर होने वाला नहीं है। तो इसमें HILALY सही है। और HILALY जो कह रहा है कि कश्मीर पर इमरान खान को बहुत ज़्यादा बोलना चाहिए था और जो 15 मिनट थे वो पूरा उसे कश्मीर पर बोलना चाहिए था। तो इमरान ने ऐसा इसलिए नहीं किया कि कश्मीर पर कोई भी देश पाकिस्तान का साथ नहीं देता और UN में जाके अगर वो कश्मीर पर चिल्लाएगा तो जो लोग इमरान की थोड़ी सी सुनते हैं वो भी सुनना बंद कर देंगे, क्योंकि उन्हें लगा होगा कि कश्मीर का मामला तो सुलझने वाला नहीं है और इमरान ये क्या बकवास कर रहा है, पूरे 15 मिनट कश्मीर पर बोल रहा है, मतलब कि पाकिस्तान का कोई और प्रायोरिटी नहीं है कश्मीर के अलावा। तो इसी वजह से मुझे लगता है कि इमरान खान ने कश्मीर पर ज़्यादा नहीं बोला, क्योंकि उसे भी पता है कि कश्मीर पर कोई भी पाकिस्तान का साथ नहीं देता। और पाकिस्तान के जो OIC के देश है उन्होंने भी कश्मीर पर पाकिस्तान के साथ देने से मना कर दिया। तो इससे ही पता चलता है कि इमरान खान अगर कश्मीर पर बात भी करे तब भी कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला। और HILALY जो कह रहा है कि कश्मीर पर कोई इम्पैक्ट नहीं हो रहा इमरान खान की स्पीच का, क्योंकि इमरान खान ने सिर्फ 2-3 मिनट ही बात किया कश्मीर पर। इमरान खान अगर 1 घंटे तक भी बात करे कश्मीर पर तब भी इसका कोई इम्पैक्ट नहीं होने वाला, क्योंकि कश्मीर में क्या हो रहा है वो पूरी दुनिया को पता है। कश्मीर में पाकिस्तान अपनी हरकतें जारी रख रहा है और जिसकी वजह से ही कश्मीर में परेशानी हो रही है। ये भारत की कोई प्रॉब्लम नहीं है। कश्मीर में अगर पाकिस्तान अपनी हरकतें बंद कर दे तो कश्मीर के हालात भी ठीक हो जाएंगे, पर पाकिस्तान ऐसा कभी नहीं करेगा, क्योंकि पाकिस्तान उसे ही दिखा के कहेगा देखिए भारत और कश्मीर में क्या सब कर रहा है। पाकिस्तान ये कभी नहीं कहेगा कि कश्मीर में जो कुछ हो रहा है उसे पाकिस्तान फंड कर रहा है। और पाकिस्तान अगर इन लोगों को पैसे देना बंद करे तो कश्मीर में जो कुछ हो रहा है वो भी बंद हो जाएंगे। और HILALY जो कह रहा है कि इमरान खान ने जो कहा है कि पाकिस्तान से लोग पैसा चोरी करके दूसरे देशों में ले जाते हैं, तो इसमें दोनों देशों की गलती है। पाकिस्तान उन लोगों को पैसे चुराने क्यों देता है और पाकिस्तान से जो लोग पैसे चुरा के ले जाते हैं वो पाकिस्तान के बॉर्डर से ही तो ले जाते हैं, तो इसमें पाकिस्तान की गलती है। और दूसरे देशों की गलती इसलिए भी है क्योंकि दूसरे देश भी इस पर कोई एक्शन नहीं लेते, क्योंकि पैसा तो उनके देश में जा रहा है और उनके देश को फ़ायदा हो रहा है और उन्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि पैसे कहाँ से आए हैं जब तक पैसा उनके देश में लगे। और इसी वजह से आप देखिएगा कि लंदन में और अमेरिका में घरों के दाम बहुत ही ज़्यादा बढ़ गए हैं, क्योंकि ये जो पैसा पाकिस्तान से लोग चोरी करके ले जाते हैं वो अमेरिका और लंदन के घरों में इन्वेस्ट करते हैं ताकि उन्हें कोई बाद में प्रॉब्लम ना हो। और इसी वजह से अमेरिका और लंदन के घरों के दाम बढ़ रहे हैं। और इसी वजह से आपने देखा होगा कि कुछ सालों से अमेरिका और लंदन के जो नेता है वो इस पर कार्रवाई की मांग कर रहे हैं, क्योंकि इसकी वजह से अमेरिका और लंदन के लोग जो वहाँ पे रहते हैं वो घरों को नहीं खरीद पा रहे, क्योंकि घरों के दाम बहुत ही ज़्यादा बढ़ गए हैं। और इसी वजह से अब जो थोड़ा सा एक्शन हो रहा है इन चोरी के पैसों पर, वो भी उन देशों के अपने फ़ायदे के लिए हो रहा है। तो इसमें HILALY सही कह रहा है कि वो देश इस पर कोई कार्रवाई नहीं करेंगे जब तक उनके ऊपर कोई असर ना पड़े, और उनके ऊपर जो थोड़ा सा असर पड़ भी रहा है वो भी सिर्फ एक ही जगह पे पड़ रहा है, वो घरों की कीमत पर है। दूसरी जगह पे अमेरिका और लंदन कुछ नहीं कर रहे। तो इसमें HILALY थोड़ा सा सही है। HILALY कह रहा है कि दूसरे देश पूरी तरह जिम्मेदार है और पाकिस्तान की कोई गलती नहीं है। तो इसमें पाकिस्तान और दूसरे देश दोनों की गलती है। और HILALY जो कह रहा है कि भारत कश्मीर में पॉपुलेशन चेंज कर रहा है, ये पूरी तरह से झूठ है। भारत सिर्फ उन लोगों को ज़मीन दे रहा है जो कश्मीरी पंडित कश्मीर से निकाले गए थे। भारत कश्मीर के लोगों को कश्मीर से बाहर नहीं निकल रहा। तो इसमें HILALY पूरी तरह से झूठ बोल रहा है और HILALY को भी पता है कि वो झूठ बोल रहा है। वो सिर्फ इसीलिए ये सब कह रहा है ताकि कश्मीर पर वो अपना प्रोपेगेंडा जारी रख सके। तो HILALY जो कह रहा है कि भारत कश्मीर में पॉपुलेशन चेंज कर रहा है, ये एकदम गलत बात है। और भारत कश्मीर में अगर कश्मीरी पंडितों को ज़मीन दे रहा है और उनके रहने का इंतज़ाम कर रहा है, तो कश्मीरी पंडित तो कश्मीर के ही है। तो इसमें भारत दूसरे लोगों को कश्मीर में कैसे बसा रहा है? भारत तो कश्मीरी पंडितों को ही कश्मीर में बसा रहा है, जो कश्मीरी पंडित कश्मीर में हज़ारों सालों से रह रहे थे और पाकिस्तान के गुंडों ने कश्मीर से कश्मीरी पंडितों को निकाला। तो इस पर HILALY बहुत ही ज़्यादा गलत है और HILALY को ही पता है कि वो झूठ बोल रहा है। और pak media ये बार बार कहता है कि कश्मीर पर भारत का साथ लोग इसीलिए दे रहे हैं क्योंकि भारत की इकोनॉमी बहुत ही ज़्यादा बड़ी है। तो मैंने ये पहले भी कहा था कि अगर इकोनॉमी की सिर्फ बात होती तो लोग चाइना के ख़िलाफ़ क्यों जा रहे हैं? चाइना की इकोनॉमी तो भारत से बड़ी है, तो पाकिस्तान के मुताबिक लोगों को चाइना के ख़िलाफ़ भी नहीं जाना चाहिए। तो इससे ही पता चलता है कि पाकिस्तान का ये जो पॉइंट है ये कितना गलत है।
तो आखिर में मैं सिर्फ ये कहूँगा कि पाकिस्तान जो कह रहा है कि भारत कश्मीर के मामले पर ऐसी सब हरकतें करके पाकिस्तान के साथ जंग की तैयारी कर रहा है, ये एकदम झूठी बात है। भारत कश्मीर में ऐसा कुछ नहीं कर रहा जो गैर कानूनी हो। भारत सारे कानून को फॉलो करके ही कश्मीर में सब कुछ कर रहा है। और कश्मीर पर पाकिस्तान अगर जंग करना चाहता है तो ये पाकिस्तान की ख्वाहिश है, भारत कभी भी पाकिस्तान के साथ जंग नहीं करना चाहता। तो चलिए देखते हैं कि फ्यूचर में क्या होता है। तो दोस्तों ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you very much.